सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 83 जो कि क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के भूगोल विषय से। आज इसमें हम इसके पाठ छः विनिर्माण में से भारत के प्रमुख लौह एवं इस्पात उद्योग केंद्र से संबंधित मानचित्र की पुनरावृत्ति करेंगे। यानी आज हम इसमें इस टॉपिक से रिलेटेड मानचित्र कार्य करेंगे। हालांकि आपको याद हो हमने ये मानचित्र कार्य पहले भी किया है, लेकिन अब हम इसकी पुनरावृत्ति कर रहे हैं, इसकी Revision कर रहे हैं ताकि आपकी बोर्ड के पेपर की तैयारी बहुत आराम से हो सके। क्योंकि ये मानचित्र के जो अंक हैं ना, ये बहुत ही आसान वाले अंक हैं। इसको पाना बहुत ही आसान बात है। बस आप एक बार थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए और समझ जाइए, फिर आपको वो चीज़ें याद हो जाएंगी। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। आखिर हमें करना क्या है। दिए गए भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भारत के लौह एवं इस्पात उद्योग के प्रमुख केंद्रों को दर्शाइए। यानी आपको क्या करना है, जो आपके कोर्स में लौह एवं इस्पात उद्योग के केंद्र हैं वो छह हैं और इनको रेखा, भारत के रेखा मानचित्र पर दिखाना है, इनकी स्थिति को याद करना है। सिर्फ छह, बहुत ज़्यादा नहीं, और वो भी आप देखेंगे बहुत आपके लिए आसान होने वाले हैं। आइए देखते हैं कि वो छह केंद्र कौन से हैं और उनके राज्य। मैं बोल के बता रहा हूं, फिर आपको जब मैं दिखाऊंगा तब भी बताऊंगा कि ये कौन से राज्य में है। जैसे सबसे पहला है दुर्गापुर, पश्चिम बंगाल, फिर है भिलाई, छत्तीसगढ़, बोकारो कहाँ पर है झारखंड, विजयनगर कर्नाटक, जमशेदपुर भी झारखंड में है। और ये नाम गलत लिखा हुआ है, ये सलेम नहीं, इसको हम सेलम कहेंगे, इसका नाम है सेलम, सलेम नहीं है इसका नाम, इसका नाम है सेलम। तो चलिए अब हम इसकी स्थिति भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भी ज्ञात करते हैं। तो देखिए तीन जगहें तो आसपास ही हैं, आपको याद करने में भी आसानी होगी। ये है दुर्गापुर जो कि पश्चिम बंगाल में है। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल, याद रखना। फिर जो दो केंद्र हैं वो तो झारखंड में ही है। बस इसका याद करने का तरीका याद बताऊं आपको। यहाँ पर एक छोटा सा कर्व है, इस कर्व के ऊपर बोकारो है और उसी कर्व के नीचे की तरफ जमशेदपुर है, और ये दोनों के दोनों झारखंड में है। कहाँ पर है? झारखंड में। फिर इसके बाद भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में है, इसका याद करने का तरीका जो मध्य प्रदेश की नीचे वाली रेखा है ना, बस इसके पास ही है। फिर विजयनगर जो कि कर्नाटक में है, विजयनगर कहाँ पर है? कर्नाटक में है। और ये आप देखेंगे जो महाराष्ट्र की सीमा है ना, इसके पास थोड़ा सा आप याद कर लीजिए, इनकी स्थिति को याद कर लीजिए। और उसके बाद है सबसे आखिरी में सेलम, सेलम जो कि तमिलनाडु में है। कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तो इस तरह से इन छह की स्थिति आप एक बार याद कर लीजिए और अगर 10 मैप में प्रैक्टिस करोगे ना, बिल्कुल बढ़िया तरीके से याद हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो मास्क अवश्य लगा के रखिए और जब भी संभव हो, जब भी उपलब्ध हो, इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।